हेलो स्टूडेंट, कैसे आप सभी लोग? I hope कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप सभी को मालूम है कि बिहार यूजीसी के थ्रू जो एडमिशन होना था bihar engineering में, वो कंप्लीट हो चुका है। उसमें कुछ गड़बड़ी हुई थी, जिसको सुधार करके दोबारा से जो है एक लिस्ट जारी किया गया, जिसमें आपको बताया गया था कि जो सेकंड राउंड का जिनका एडमिशन हुआ था सबको एडमिशन कैंसिल कर दिया गया था, दोबारा से उन सभी लोग का एडमिशन हुआ। ठीक है, तो वो प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। अब बारी है bcece वालों की। ठीक है, तो आप में से बहुत सारे लोग इंतजार कर रहे थे कि कब आएगा COUNSELING का डेट, कब आएगा। आप लोग का COUNSELING का डेट तो पहले आ चुका था, लेकिन कुछ इशू के चलते जो है वो होल्ड पे चला गया था। इशू क्या था वो हमने आपको पहले बता दिया है, फिर से बताता हूँ कि यूजीसी का जो COUNSELING हुआ था ना, उसमें सेकंड राउंड COUNSELING में कुछ गड़बड़ी हो गई थी, जिसकी वजह से उसका COUNSELING सेकंड वाला उसको रद्द कर दिया गया था। अब मानिए कोई भी चीज़ अगर रद्द की जाती है तो उसमें बहुत सारा प्रक्रिया करना पड़ता है, दोबारा से चीज़ें जो है एडमिशन कैंसिल हुआ, दोबारा सबका जो है मेरिट लिस्ट जनरेट करना, सबका दोबारा से एडमिशन करवाना, इन, इन सब में जो है बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। आप लोग का जो है पिछले मंथ ही टाइम था COUNSELING हो जाने का, कंप्लीट हो जाने का, यहाँ तक कि एडमिशन स्टार्ट हो जाने का भी टाइम जो है आप लोग को पिछले मंथ ही दिया गया था। लेकिन जो एडमिशन में गड़बड़ी हुई पिछले, पिछले यूजीसी के जो स्टूडेंट थे उनके सेकेंड राउंड में, उसकी वजह से जो है आप लोग को भी बहुत ज़्यादा इंतजार करना पड़ा है। ठीक है, तो अब जो है फाइनली bcece बोर्ड की तरफ से जो है यूजीसी का COUNSELING का OFFICIAL NOTIFICATION आ चुका है और कब से जो है आप लोग का नोटिफिकेशन, कब से आप लोग का COUNSELING शुरू होने वाला है, हर एक चीज के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे प्रॉपर। ठीक है, इसके साथ आपको बताएंगे कि ऑफिशियल जो सीट मैट्रिक्स आया है उसको आप कैसे देखोगे, आप अपना COUNSELING कैसे करोगे, इसमें आपको कौन कौन से ओरिजिनल डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे, हर एक चीज के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर बात करें कि पिछले बार जो है आप लोग का जो सीट मैट्रिक्स आया हुआ था उसको अब बदल दिया गया है। दोबारा से जो है bcece बोर्ड की तरफ से दोबारा से सीट मैट्रिक्स आप लोग को जारी किया जाएगा, जिसका डेट जो है ऑफिशियल डेट जो दिया गया है वो डेट दिया गया है 9 सितंबर का, यानी कल के डेट में जो है आप लोगों को bcece बोर्ड की तरफ से bcece वाले स्टूडेंट्स के लिए सीट मैट्रिक्स जारी किया जाएगा। पहले जो आया था उसमें कुछ सीटें अलग होंगी, लेकिन इस बार जो आया है इसमें कुछ सीटें आप लोग को अलग देखने को मिलेंगी। ठीक है, और इसी सीटों के आधार पर आप लोग जो है अपना COUNSELING कराएंगे। ठीक है, 9 तारीख को आप लोग का सीट मैट्रिक्स आ जाएगा। ठीक है, अब मानिए सीट मैट्रिक्स तो 9 तारीख को आ गया, उसके बाद जो है आप लोग का COUNSELING कब से स्टार्ट होगा, तो COUNSELING का जो डेट होगा आप लोग का स्टार्ट होने का, वो COUNSELING होगा 10 सितंबर से लेकर के 11 सितंबर तक। आप लोग को ज्यादा समय नहीं दिया गया है, सिर्फ 10 और 11, सिर्फ 2 दिन का समय आप लोग आप लोग दोबारा से जाकर के आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन करोगे और जाके COUNSELING करोगे। सिर्फ 2 दिन का समय आप लोग को दिया गया है, जिसमें आप लोग को अपना रजिस्ट्रेशन भी करना है और आप लोग को चॉइस फिलिंग भी करना है। ठीक है, उसके बाद जो है आप लोग को लास्ट में जब आप अपना COUNSELING कर लोगे उस टाइम पे क्या करना है, आपको लॉक कर देना है। ठीक है, कुछ स्टूडेंट का दिक्कत हुआ था जिन्होंने अपना यूजीसी में लॉक नहीं किया था, उन लोगों को कुछ दिक्कत आ गई थी। तो आप सभी लोग ध्यान से जब भी अपना रजिस्ट्रेशन कीजिएगा, जब भी अपना चॉइस फिलिंग कीजिएगा, उसके बाद अपने फॉर्म को लॉक जरूर कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि लॉक अगर नहीं करेगा तो हो सकता है कि आपको दिक्कत आ जाए। इसलिए दो दिन का समय आपके पास है, नौ नौ तारीख को आप लोग का सीट मैट्रिक्स आएगा, उसको ध्यान से देख लीजिएगा कौन कौन से कॉलेज में कितने सीट वैकेंट है, ठीक है। और 10 और 11 दो दिन समय आपके पास बचेगा, जिसमें आप लोग को सही सही जाकर के अपना अपने प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग, अपने प्रेफरेंस ब्रांच और प्रेफरेंस कॉलेज के हिसाब से आप लोग को अपना रजिस्ट्रेशन करना है और चॉइस फिलिंग करनी है, ठीक है। तो ये तो हो गई बात COUNSELING की। अब मानिए COUNSELING स्टार्ट हो गया, उसके बाद एडमिशन कब होगा, आप लोग कब मालूम चला कि आप लोग कौन सा कॉलेज मिला, तो ये भी ऑफिशियल इसका नोटिस आ चुका है। इसका जो डेट है, पहले जो डेट था वो था 28 अगस्त, पहले जो डेट था फर्स्ट राउंड अलॉटमेंट लेटर का वो था 28 अगस्त, लेकिन अब जो है जारी किया गया जो डेट, उसका जो डेट है वो है तेरह नवंबर, सॉरी तेरह सितंबर, ठीक है। यानी कि आप लोग जो है 10 और 11 दो दिन अपना रजिस्ट्रेशन करोगे, चॉइस फिलिंग करोगे, उसके मात्र दो दिन के बाद जो है आप लोग का रिजल्ट आ जाएगा, यानी तेरह सितंबर को आप लोग का जो रिजल्ट वो आ जाएगा, जिसमें आप लोग ये देख पाओगे कि आपको जो है कौन सा कॉलेज मिल रहा है, कौन सा ब्रांच आपको मिल रहा है, ठीक है। उसके बाद अब बात करें कि एडमिशन कब से कब तक होगा, तो पहले जो एडमिशन का डेट था, हम दोनों बात करें कि पहले क्या था अब क्या है। तो पहले जो एडमिशन का डेट था वो था 28 तारीख से लेकर के 31 तारीख तक, ठीक है। लेकिन अभी जो डेट होगा वो होगा आपके पास 13 सितंबर से लेकर के 16 सितंबर तक, 16 सितंबर तक, ठीक है। ये आपके पास चार दिन का समय होगा, 13, 14, 15, 16, ये चार दिन में जाकर के आप अपना एडमिशन करवाओगे कॉलेज में। अब इसमें कोई ये मत पूछना कि बीच में सैटरडे संडे है तो उसमें एडमिशन होगा या नहीं होगा। बाबू जो शेड्यूल निकाला गया उसमें चाहे सैटरडे संडे पड़े या फिर कोई हॉलीडे पड़े, आपका एडमिशन होगा ही होगा, ठीक है। शेड्यूल बहुत सोच समझ के निकाला जाता है, तो आपका एडमिशन जरूर होगा, आपको कॉलेज में जरूर जाकर के अपना एडमिशन करवाना है, ठीक है। तो समय आप लोग समझिए कि फर्स्ट राउंड के लिए कब से कब तक आपका एडमिशन होने वाला है। एडमिशन का जो डेट है वो तेरह तारीख से लेकर के आपका सोलह तारीख तक होने वाला है फर्स्ट राउंड वाले के लिए, जिनका रिजल्ट फर्स्ट राउंड में आ गया है। और अगर आप अपने जो आपको कॉलेज मिला, जो आपको ब्रांच मिला, अगर आप उससे संतुष्ट हो तो आप जाओगे और जा करके अपना सेकेंड राउंड में, फर्स्ट राउंड में ही अपना, अपना एडमिशन ले लोगे, जिसका जो डेट है वो है तेरह सितंबर से लेकर के सोलह सितंबर तक, ठीक है। ये चार दिन का समय आप लोग को दिया गया है, जिसमें आप लोग जाओगे और जा करके अपना एडमिशन ले लोगे। सभी लोग अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट साथ में लेकर के जाएंगे और जो वीडियो है document list की, वो जो है हमने एक वीडियो बना बना दिया उसके ऊपर। मैं उस वीडियो को जो है इस वीडियो के लास्ट में ऐड कर दूंगा, या फिर ऊपर आपको जो आई, आइकॉन दिख रहा है उस पर जो है आप लोग को दिख जाएगा वो वीडियो, ठीक है। उसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से भी आप उसको देख सकते हो आपको कौन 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 सा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट चाहिए, ठीक है। ताकि आप लोग को बाद में कोई दिक्कत ना आए एडमिशन के। मानिए आप लोग अपने घर से जा रहे हो 500 किलोमीटर दूर कॉलेज कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए, और वहां जाने के बाद मालूम चला कि ये डॉक्यूमेंट वहां पे जरूर था, मैं लाया ही नहीं, तो उस केस में आपको क्या करना है, सभी डॉक्यूमेंट आप लोग को प्रिपेयर करके जाने हैं, ठीक है। डॉक्यूमेंट का लिस्ट जो है मैं आपको प्रोवाइड कर दिया है मैंने।
अब आते हैं नेक्स्ट पे कि सेकेंड राउंड, मानिए कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसको फर्स्ट राउंड में जो कॉलेज मिला वो पसंद नहीं आया, ठीक है, जो कॉलेज मिला या फिर जो भी ब्रांच मिला वो अगर आपको पसंद नहीं आया उस केस में आप क्या करोगे, तो उस केस में आपके पास ऑप्शन है अपग्रेडेशन का, ठीक है। आप क्या करोगे, आप जाओगे वहां पे अपना जब डाउनलोड करने के टाइम पे आप वहां पे अपग्रेड कर दोगे, ठीक है। अपग्रेड करने के बाद जो है आपको जो भी आपको अलॉटमेंट लेटर मिला है उसको आपको डाउनलोड करना है, और डाउनलोड करने के बाद जो है आपको कॉलेज में जा करके अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जरूर करवाना है, ठीक है। आप सभी को जा करके अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जरूर करवा लेना है, ठीक है। उसके बाद जो है आप लोग को इंतजार करना है सेकेंड राउंड का। अब सेकेंड राउंड का डेट क्या होगा, तो पिछली बार जो सेकेंड राउंड का जो डेट था वो था 5 सितंबर, यानी टीचर्स डे के दिन, जो कि आप लोग को अभी हो जाना चाहिए था, लेकिन गड़बड़ी जो हो गई थी उसके वजह से जो है अब जो डेट है सेकेंड राउंड का रिजल्ट का वो है 19 सितंबर, ठीक है। जो डेट है अब सेकेंड राउंड रिजल्ट का वो है 19 सितंबर का, ठीक है। और इसमें जो सेकेंड राउंड का एडमिशन होगा वो होगा आपका 19, 20, 21 और 22, ये चार दिन जो है आप लोगों का, आप लोग चार दिन तक जो है अपना डाउनलोड कर सकोगे जो भी आपका अलॉटमेंट लेटर है वो। और जो एडमिशन का डेट है वो होगा आपका 20 तारीख से लेकर 22 तारीख तक। जो फर्स्ट राउंड का जो डेट है वो भी 13 से लेकर के 16 तक आप उसको डाउनलोड कर सकोगे और 14 से लेकर के 16 तक जाकर के आप एडमिशन ले सकोगे, ठीक है। तो ये जो डेट है 13 को आप लोग को मालूम चला कि आपको कौन सा कॉलेज में मिला, ठीक है। 14 से लेकर के 16 तक आपके पास टाइम रहेगा फर्स्ट राउंड के कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए और अपना वेरिफिकेशन करवाने के लिए भी। ऐसा नहीं है कि आपने अपग्रेड कर दिया और कॉलेज में नहीं गया वेरिफिकेशन कराने के, उस केस में आपको सीट नहीं मिलेगी, ठीक है।
तो जो भी स्टूडेंट जा रहे हैं अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने के लिए, वो सभी लोग अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेकर के जाएंगे और वेरिफिकेशन करवाने के बाद आप लोग को वहां से एक स्लिप मिलेगा, ठीक है, वेरिफिकेशन स्लिप मिलेगा। आप लोगों को वो स्लिप वहां से वापस लेकर के आना है और जो आप सेकेंड राउंड में जाओगे एडमिशन करवाने के लिए वहां पर भी आपको वो स्लिप चाहिए होगा, ठीक है। उसके साथ डॉक्यूमेंट का लिस्ट जो है हम मैंने प्रोवाइड कर दी है आपको। इसके अलावा अगर आपको मन में कोई भी डाउट आ रहा है, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपका कोशिश करूंगा जरूर रिप्लाई दूं, ठीक है। तो बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में एक और दूसरे नोटिफिकेशन के साथ। तब, तब तक अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद।